Hello students, welcome to our channel. Actually आज हम बात करेंगे क्लास टेन और ट्वेल्व का कंपार्टमेंट रिजल्ट के बारे में। दोस्तों आपको बता दें, बहुत सारे बच्चे हमको कमेंट बॉक्स में कर रहे हैं, लिख रहे हैं कि, कि सर रिजल्ट कब तक आ जाएगा, कंपार्टमेंट रिजल्ट कब तक आ जाएगा, बार बार क्वेश्चन कर रहे हैं। तो हम यहाँ पर आपको जवाब लेकर आ गए हैं दोस्तों, बस पेशेंस और धैर्य बनाए रखना। दरअसल आपको बता दें, बहुत सारे जो यहाँ पर जो यूट्यूबर्स हैं ये यहाँ पर बता रहे हैं कि जो आपका 28 तारीख है, यानी आज के दिन जो है यहाँ पर CBSE class 10 और 12 यानी कंपार्ट का रिजल्ट यहाँ पर रिलीज़ करेगा। तो कितना है सच्चाई, क्या है, ये सही है या जवाब या गलत है, तो सारे बात यहाँ पर बताएंगे। बहुत सारे बच्चे को लग रहा है कि उनको डर लग रहा है कि वो फेल कर जाएंगे, तो हम यहाँ पर आपको बता देते हैं बच्चे, ज़रूरत नहीं है आपको डरने की यहाँ पर, और आप अवश्य यहाँ पर पास होंगे। यहाँ पर अगर मॉडरेशन पॉलिसी के साथ आपको यहाँ पर मार्क्स मिलता है, आता है, तो यहाँ पर आपको आपको बता दें आप 100% पास करेंगे दोस्तों। तो इसलिए आपको टेंशन नहीं लेना है। आपको बता दें मॉडरेशन पॉलिसी कहाँ क्या है इसके बारे में। दरअसल ये एक ऐसा प्रोविज़न है जिसे उन छात्रों को ग्रेस मार्क्स दी जाते हैं जो थोड़े नंबर से फेल होने वाले। अगर थोड़े नंबर से फेल हो जाते हैं तो उनको क्या करता है, यहाँ पर ग्रेस मार्क्स देकर उनको आगे बढ़ाया जाता है, यानी पास कर दिया जाता है। इसके अलावा दोस्तों इस पॉलिसी के तहत छात्रों को प्रश्न पत्र में दिए गए अत्यधिक यानी जो हार्ड क्वेश्चन आया या गलत प्रश्नों के लिए भी यहाँ पर ग्रेस मार्क्स देखने का प्रावधान है। अब आपको हम बता दें कि जब आप गूगल में यहाँ पर सर्च करोगे तो सीबी यहाँ पर लिखोगे कि cbse compartment result 2023, तो बहुत सारे यहाँ पर आपको अपडेट मिलेंगे। यहाँ पर जब लिंक पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर मिलेंगे कि या कोई भी आप यहाँ पर लिंक या मतलब रिजल्ट जो है आज निकल जाएगा, ऐसा बेवास्ते सब जो ऑफिशियल, जो यहाँ पर ऑफिशियल की बात नहीं कर रहे हैं, बहुत सारी जो वेबसाइट्स हैं उसमें ये शो कर रहा है कि आपका रिजल्ट जो है इतना बजे आ रहा है, इतना बजे, कोई तीन बजे बोल रहा है। अट्ठाईस तारीख यानी आज का दिन यहाँ पर शो कर रहा है। हम आपको इसका सबूत भी दिखाते हैं दोस्तों। दोस्तों देख सकते हैं हम यहाँ पर लिख रहे हैं cbse compartment result 2023। जैसे हमने यहाँ पर लिखा तो यहाँ पर देख सकते हैं चार घंटा पहले बहुत सारे सारे लोग यहाँ पर छाप रहे हैं यहाँ पर फटाफट। तो बच्चे के लोग सवाल कर रहे हैं क्या आज रिजल्ट आ जाएगा, तो हम इसकी जानकारी आपको एकदम पूरी अवश्य देखेंगे, पहले अवश्य देंगे। यहाँ पर देखिए क्लास टेन सप्लीमेंट्री रिजल्ट 2023 जो 28 तारीख को बार बार यहाँ पर बोला जा रहा है। और भी अगर आप वेबसाइट अन्य वेबसाइट में भी आप विजिट करेंगे तो यहाँ पर यही हाल है दोस्तों, सब में यहाँ पर बताया जा रहा है कि ये जो अगर इस वेबसाइट में हम आते हैं तो यहाँ पर भी वही शो कर रहा है कि 28 तारीख को जो है आपका यहाँ पर the CBSE twelve supplementary result 2023 is scheduled to be release on the 28 of July 2023, यानी 28 तारीख। यहाँ तक कि सारा चीज़ यहाँ पर बताया रहा है कि 28 तारीख को, कुछ लोग तो ऐसे छाप रहे हैं कि 28 तारीख को इतना बजे आपका रिजल्ट आ जाएगा। तो आप लोग को हम बता दें कि रिजल्ट आपका आज आएगा या नहीं आएगा, पूरी प्रूफ के साथ बताएंगे।
तो दोस्तों आपने देखा यहाँ पर कैसे जो है हर वेबसाइट्स के अंदर ये यहाँ पर शो हो रहा है कि आपका रिज़ल्ट जो है 28 तारीख को आ जाएगा, लेकिन ऐसा यहाँ पर जो है सीबीएसई की ऑफिशियल यहाँ पर न्यूज़ पर ऑफिशियल जो वेबसाइट है उस पर यहाँ पर अभी भी शो नहीं कर रहा है इसके बारे में। और जैसे यहाँ पर रिज़ल्ट के बारे में अगर अपडेट मिलता है तो हम आपको बता देते हैं, लेकिन हमारे पास जो अपडेट है उसको हम आपको साझा करते हैं कि कॉपी चेकिंग का जो प्रोसेस है अभी भी जारी है दोस्तों, और मॉडरेशन का काम जो है दोस्तों अभी तक स्टार्ट नहीं हुआ है। तो हो सकता है कि 4-5 बजे तक ये जो प्रोसेस है, ये जो प्रोसेस है ये आपका कंप्लीट हो जाए और उसके बाद मॉडरेशन का भी काम हो जाए। तो यहाँ पर दोस्तों अगर मॉडरेशन के मतलब मॉडरेशन लगता है, मॉडरेशन के साथ काम होता है, तो यहाँ पर जो है बच्चे जो है आराम से पास करेंगे। और हम आपको यहाँ पर बता दें दोस्तों, अगर शाम 7 बजे 8 बजे के बाद हमको कोई अपडेट मिलता है, यानी अगर यहाँ पर तीन चार बजे, चार, तीन चार बजे यहाँ पर क्लियर कर लेता है सीबीएसई यहाँ पर, और अगर 7 बजे शाम इवनिंग में कोई अगर हमको अपडेट मिलता है तो हम आपके लिए यहाँ पर जो है अपडेट लाएंगे दोस्तों। और हम चाहते हैं कि सारे सब्जेक्ट में मॉडरेशन जो है लगा कर यहाँ पर सबको पास कर दे जाए। देखो सबका जो है यहाँ पर टाइम कीमती है, इसलिए सबको पास कर दे जाए। और हम सीबीएसई से रिक्वेस्ट करेंगे, अनुरोध करेंगे कि हमारे जो भी स्टूडेंट्स हैं उन सभी स्टूडेंट्स को यहाँ पर पास कर दिया जाए। जो कम नंबर लाए हैं यानी कि 2-3 नंबर से फेल हो रहे हैं उनको भी यहाँ पर मॉडरेशन लगाकर, सारे सब्जेक्ट में मॉडरेशन लगाकर यहाँ पर पास कर दी जाए, क्योंकि बच्चे जो हैं यहाँ पर एक साल बर्बाद हो जाएगा अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो। तो I hope अगर यहाँ पर आप लोग इस चैनल से जुड़ जाएं, अगर आप इस चैनल से जुड़े रहेंगे तो चैनल को यहाँ पर आप चैनल पे जो है यहाँ पर जो अपडेट है वो मिलते रहेगा, ऑफिशियल अपडेट रिज़ल्ट जैसे आता है उसकी सूचना हम आपको यहाँ पर इस चैनल के थ्रू आपको देंगे। इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे, कमेंट आप लोग ज़रूर करें दोस्तों। Thank you.